नमस्ते बच्चों, आज हम निबंध लेखन, पत्र लेखन और कहानी लेखन का अभ्यास करेंगे। बच्चों, निबंध हम त्योहार पर, पशु पक्षी पर, फल फूल, प्रकृति और व्यक्तिगत निबंध जैसे मेरी माँ, मेरा मित्र आदि पर लिखते हैं। पर निबंध लिखने से पहले कुछ बातें हमें ध्यान में रखना जरूरी है। जैसे पहला, निबंध का चुनाव। दिए हुए विषयों में से ऐसे विषयों को चुनना चाहिए जिस पर तुम अच्छी तरह लिख सकते हो। दूसरा, रूपरेखा। निबंध के सभी संकेतों को भली भांति समझने की कोशिश कीजिए। अब दूसरे में अ, प्रारंभ। जब हम निबंध का प्रारंभ करते हैं, निबंध का प्रारंभ आकर्षक और विषय से संबंधित होना चाहिए। ब, मध्य भाग। जो बीच का भाग होता है, निबंध के मध्य भाग के में विषय की चर्चा करनी चाहिए। क, अंत। जब हम अंत में निबंध लिखते हैं तो निबंध का अंत प्रभावशाली और छोटा होना चाहिए। इसमें संपूर्ण निबंध का तात्पर्य या वक्तव्य एक दो वाक्यों में लिखना चाहिए। कुछ विशेष बातें। अ, निबंध की भाषा व्याकरण और वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध होनी चाहिए। ब, निबंध के वाक्य सरल और स्पष्ट होने चाहिए। निबंध में सरल और परिचित शब्दों का उपयोग प्रयोग करना चाहिए। आवश्यक हो वहाँ उचित विराम चिन्हों का प्रयोग करना चाहिए। क, निबंध में किसी बात का विचार की पुनरावृत्ति नहीं करनी चाहिए। संकेतों या विचारों के अनुसार निबंध में चार या पांच परिच्छेद होने चाहिए। ड, निबंध की लिखावट स्वच्छ और सुंदर होनी चाहिए। लिखने के बाद निबंध को एक बार ध्यान से पढ़ लेना चाहिए और यदि कोई भूल रह गई हो तो उसे सुधार लेना चाहिए। जैसे मेरी माँ पर यह निबंध है। बच्चों, अब हम पत्र लेखन का अभ्यास करेंगे। पत्र लिखते समय भी कुछ विशेष बातें हमें ध्यान में रखनी चाहिए। पहला, पत्र की भाषा सरल होनी चाहिए। दूसरा, अपनी बात को कम से कम शब्दों में स्पष्ट करना चाहिए। तीसरा, संबोधन और अभिवादन पर विशेष ध्यान देना चाहिए। चौथा, पत्र की रूपरेखा और कलेवर सही रूप में होने चाहिए। पांचवा, विषय स्पष्ट होना चाहिए। छठा, नाम, पता और दिनांक का सही अंकन होना चाहिए, यानी आपने किस दिनांक में पत्र लिखा किसको लिखा, पता कौन सा है, उसका अंकन सही होना चाहिए। पत्र के प्रकार होते हैं। पत्र में दो प्रकार के होते हैं, औपचारिक पत्र, अनौपचारिक पत्र। औपचारिक पत्र, जो पत्र किसी विभाग को लिखे जाते हैं उन्हें औपचारिक पत्र कहा जाता है, जैसे विद्यालय, बिजली विभाग, जल विभाग, स्वास्थ्य विभाग, कंपनियों आदि में लिखे जाने वाले पत्र। अनौपचारिक पत्र, जो पत्र प्राय अपने रिश्तेदारों, परिवार के लोगों, माता-पिता तथा मित्रों को लिखे जाते हैं, वे अनौपचारिक या संबंधी पत्र कहलाते हैं। जैसे बच्चों, यह पत्र लेखन है जन्मदिन के अवसर पर मित्र को आमंत्रित करते करने हेतु निमंत्रण पत्र, जैसे ये लिखा हुआ है यहाँ पर, ये पता और ये दिनांक, यह सही लिखना है। बच्चों, अब हम कहानी लेखन का अभ्यास करेंगे। कहानी में भी हमें कुछ बातें ध्यान में रखनी जरूरी है। जैसे सबसे पहले कहानी की रूपरेखा को भली-भांति समझ लो। रूपरेखा का विस्तार, कहानी के प्रत्येक संकेत का क्रम से विस्तार करो। कहानी के स्थान और पात्र आदि के नाम दो। मुख्य घटना का संक्षेप में वर्णन करो। पात्रों की बातचीत को संवाद के रूप में लिखो। अन्य बातें, कहानी भूतकाल में लिखनी चाहिए। पूरी कहानी तीन चार परिच्छेदों में बंटनी चाहिए। उसमें विराम चिन्हों का विराम चिन्हों का उचित प्रयोग करना चाहिए। शीर्षक, कहानी के मुख्य पात्र, प्रसंग या संदेश को ध्यान में रखकर कहानी को उपयुक्त व छोटा सा शीर्षक छोटा सा शीर्षक देना चाहिए। सीख, कहानी से मिलने वाली सीख एक दो वाक्यों में लिखनी चाहिए। जैसे बच्चों, यह यहाँ पे हमने ये कहानी लेखन की है, तो ये वाली कहानी बच्चों हमने पार्ट एक में भी पढ़ी है। अब आप लोग कहानी लेखन, पत्र लेखन और निबंध लेखन तीनों का अभ्यास घर में अच्छे से करेंगे। धन्यवाद।